है गाइस वेल्कम बैक तो मैं यूटूब चैनल विद अनाधर वीडियो फिद दिन उसे कमेंट आ रहा था कि मतलब SP 125 को क्या हम पहाड़ों पर चला सकते हैं मतलब जैसे मेरे को कई भाई मतलब हिल से ब्लों करते हैं मतलब पहाड़ी रिसी ब्लों करते हैं तो उनको यह कनिफ्यूजिंग थी कि क्या इस बाई को पहाड़ों पर चला सकते हैं तो यह सपता के सीन है अगर मान लो आप अकेले राइड कर रहे हैं सिंगल बिदोड पिलियन तो आपको मतलब कोई ज्यादा दिक्कत आने वाले हैं नहीं मतलब पाबर भी अच्छी खासी आपको मिलेगी असली कि मतलब काफी आपको क्ला बावर की कुछ कमी लगे लेकिन आपके बिच्छी डरी पीण बैठाए है घॉइवी तो अगर थोड़े असा पावर में कि यह थोड़ी पाप्र आपको कम रहे हैं लेकिन अगर आप सिंगल चला रहे तो शिंगल जैसा मतल कि और इसका इंजन में काफी समूध है यारा मतलब सीन बता क्या है जैसे मैं मतलब अगर आप 125 सिसी के सेगेमेंट में अध्रबाइक्स को देखो तो उनमें क्या होता है कि अगर आप नॉर्मली चल रहे हो तो बाइक मतलब चलते हैं लेकि इसका क्या सीन है कि इसको नॉर्मली चला रहे हो अगर चलती है तो वहां पर काफी समूध हो जाती है नॉर्मली जाता हूं यहां पर भगा सकते हैं तो मतलब काफी समूध हो जाती है और आपको तो पता है है मतला होंडा के इंजर्स में काफी ज्यादा का मतलब वैसा यह समय भी है पर अगो नियुक्त कि आइस पर कि मालो कई रिम चला रहे हो तो जैसे आपको कहीं पास वगराए लेना तो थोड़ा सा फिर्स आपको करना पड़ता है माला हुआ तीन चार गाड़ी कठी चल दिए और और आपको पास लेना उनसे तो थोड़ा सा आपको पाफ्र के ड्रोप लगती है बले हील के बाद करो वाक्या उड़ाओ तो अच्छी जादी है अच्छा अच्छा लेकिन इसका पता कि मेरे को थोड़ा टायर का लगता है क्या वार अग्रा स्पीड पे स्पीडिंग कर रहे हैं अब दसी नबे भी चल रहे हो सब्सक्राइब करें तो अब थोड़ा टायर के करके थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आपको लूज होता है कि अगर कहीं कि अगर को ब्रेक लगानी पड़ जाए तो तो उसके अगोडिंग अगर आप चाहो तो इसको अपग्रेड कर सकते मैं भी सोच रहूं कि कुछ टाइम बाद सब्सक्राइब करें तो इसको अपग्रेड करेंगा मतलब मैं सोच रहाँ कि इसको 100 सेक्षिन में क्या हूं एटी सेक्षिन का जुसको रियर जोला टायर है उससे यह एवरेज का थोड़ा ड्रॉप तो लेकिन यह कि आपको सेफ्टी अच्छी मिलेगी और आप मतलब चलान आपको कि अगरें के ऊपर भी यहां के लिए तोड़े टाइम बात भी अगर आपको ही इसके अपको इसका में वाले वीडियो बनाओ तो आप कमेंटर बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं अगर होगा तो में फूचर इसकी एक मतलब एवरेज की वीडियो लेकि आउगा को मतलब हिली एरी पहाड़ी रास्तों पर यह कैसी अवरेज देती है कि अगर मज़ा आता है जलाने वैसा नहीं है कि मतलब आपको ऐसा लगए कि आप हलकी बाइक चला रहे हूँ कि आपके आपको पता है यह इन दास्तों पर आप ज्यादा भाइक भगा नहीं सकते हो आपको हर मतलब सो मेटर के ब्रेक लगाना पड़ता है गेर चेंज करना पड़ता है तो आप इतनी यह स्पीड पक्रक्टेव नहीं हो तो उसी साफ से तो मसलब यहां के एरी के साफ से बड़ी अबाई काई है और ब्रेकिंग भी काफी अच्छी यार इसकी नहीं है मतलल पॉन साता जलाने मीं कैंपका पता है यह टो भी कद रूगी ढ़रेंग यह राम तो तो भाई जो मेरे भाई अगर हिली एरियस है और इस बाई को लेने की सोच नहीं तो भाई ले सकते हो आप कोई दिक्कत नहीं है है इसको लेने में मतलब आपको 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 और जादन की बाब्र की कमेला यह कुछा राम से चलती है तो मेरे माइंड में यह चीज पहले थी कियार क्योंकि से पहले मेरे 125 थी निमेरे पास मिरी एक तोड़ा साइसा डाउट रहता है कि इसको क्यों पीछे लगता है इसको भी हमारे बाइक को ज्यादा पसंद आगी तो मैं बोड़ा था कि अगर आपको मैंड में आशा कर पुश्चन है कि यार नहीं आप हिली अरिये में आपको दिक्कत आएगी आप लेकर बाद में परशान है कि तो ऐसा कुछ नहीं है मज़ा आता जलाने इसको अगर अगर देखे ना तो यार आज के टाइम पे आपको पता ही है अगर आपको जादा पैसा तो आप तो दोस्तों सीशी डाइसों तो पीजा सकते हैं लेकिन अगर आपको यह की डेली रहनी आपकी कुछ ज्यादा है तो और आपको पावर भी चाहिए और एवरेज भी चाहिए तो तो यह बैस्ट है पर आपको पता यह 125 के प्राइस शीच्छ तो दे रही हैं लेकिन प्राइज उनके मुझा काफी उपर जा रहे हैं तो यह सीन पता क्या है मादलो आपने 125 सीच्छ नेंगना तो उसके लिए कि आप यार इतना ज्यादा मुझलब पैसी देने का मतलब बनता है नहीं मेरे ख्याल से अगर मैं सोच्छू क्यों कि मुझलब जो फीचर आपको दी जाते हैं कि 125 में आपको यह वीचर दिये जा रहा है रहा है मुझलब काफी मुझल कि किसी को टार्गेट निकर रहो कि आप अब लिए बोड रहों तो शीन के अथा कि यार रियल लाइफ में वो साड़ी फीचर दो यूज निकरते हो चनड़ आपको नॉर्मली है है ना में तो चलाने आपको बाइक है एवरेज और बाइक के मज़े लेने चलाने में फीचर दो चलो कभी कबार काम आते हैं तो उसी सबसे तो मतल्स ही है अब इस बाइक की बाद तो इसके अभी पहली ही सर्विस होई है और सेकेंड सर्विस आइचिक इसकी नेक्स्ट वीक तक हो जाएगी जो पच्पंसो किलिमेटर के बाद होती है तो यह 5,000Km होने वाली है है अगया है लाइक्स वीक तक सर्विस हो जाए लाइक्स के बात बात करो तो मैंने इसके उपर एक लक्सी वीडियो बनाए थी लाँस्ट वीक मनाए थी मैंने वीडियो तो लेट्स की तो वी काफी अच्छी है अगर मतलब मैं यहाँ की बात सब्सक्राइब तो जितनी जरूरत है उसे जरूरत के साब से अच्छी मतलब यह फ्रो देती है जो ही लेरिये के मेरे भाई है कुछ अगर उनको अंदर डाउट है कि यह कितना है वरी देखता हूं कि आपको बता नहीं सकता हूं कि अगर आपको इसके अपर अलक्सी वीडियी चाहिए कि भाई प्रोपर हील एरिये में यह कितना अवरी देती है तो मैं उसके उपर वीडियो मना दूंगा तो आप उसके लिए कमेंड बॉक्स में कमेंड करके बता देना कि अगर आपको इसके अलक्सी वीडियी चाहिए तो देखेंगों यह स्वाइब है कि एक है और यह 125 शींग कि पायदा कि आपकी बहारे भी नहीं नहीं पड़ती यह जो पहले में तो पहले यह प्री सर्विसिंग इसकी टार इंग से आपको पते हैं ऑम इंटा की आपकी फ्री मिलती है तो पहले सर्विस्स तो चार सर्विसें इसकी 500 के रहेंगी उसके बाद अगर देखा जाए तो आई थिंक शासो और साड़े साथ सो के बीच में रहेंगी इसकी सर्विसिंग अधियर वाइबरेशन तो जीरो है यार मतलब जो मेरे चलाते हैं उनको पता होगा और जिन्हों कभी चलाई भी है तो लोग वह जानते होंगा यह श्रूद्ध नाकर बराबर थोड़े बहुत है इतने ज्यादा है नहीं है कि अधियर नोर्मली मैं इसको मतलब 85-65 पीडियों में चला तो लेकिन कभी को दिल करता कि नहीं थोड़ा जैसे आप हाइवे बीचल तो आपको पता ही यहार हाइवे पे मदल्ब बन करता है कि तो बगाने खाली रोड देखके तो वहां पर यह काफे अच्छा परफॉर्म करती है कि अधियर लेकिन थोड़ा दो पिलता है तो प्रफिया जितना जब बाइक को बगाओ के तो पता ही है यह आपको आपको तो थोड़ा कम उस पर मिले के लेकिन मज़ा आता जाने का कि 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 पहले था वो काफी तो पता है यहार एक यह जैसे लगाते हो वह देख वो अभी दौड़ा फिर इबागे लिए यहार लेकर देरी जालूंगा इस यह यह वेड्र कर रहा है गुर्वाइक को स्लो करते हैं रहे हैं यह वह आपके ङरा अगर अगर रुप रुखोगे अ तो काफिसमानों को गर आपके बचाह रहा तो और तेज भग आते हैं तो उससे आथा कि अभी गिरने को ने करता है कि वर्ल डुल मिजूआ कोई कमी नहीं है ज्यादा तर ऊठार कोई कमी नहीं है थोड़ी बॉत चीज यह आप उद्यास कर सकते हो ज्यादा को दिक्स है नहीं इस अगर कोई और दावट आफ के अंदर रहता है कोई और प्वाय रहती तो मैं हमेशे वोलता हो कि आप कमेड़ वोक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो उसका मैंस आपको कर दूंगा और आपको बता है होंडा के भाइक काफी अच्छी होती है इनके इंजन देखे जाए ना तो लो लोंग टार्म के लिए काफी अच्छे चलते हैं इस अधिए तो गैस वीडियो में सिर्फ इतना था वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जूर करें और कोई भी क्यारी जैसे कि मैंने पहला बूला कि आपके अंदर अगर है तो आप वो कमेंट बॉक्स में करके बूसकते हैं उसका अंसर मैं आपके अंदर कुछ और डाउट रहता है तो आप मुझे पूसकते हैं वीडियो अगर अच्छी लगिए हो दो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जूर करें for more informative वीडियो थेंक यू